so hey guys welcome back to our new video तो आज की इस वीडियो में हम लोग ठगेश की तरह कुछ इस टाइप का फ़ॉमने वाले हैं तो इस टाइप का फ़ॉमनिल तो इस टाइप का फ्निल आप लोग कैसे अपने इसमार्ट फोन से बना सकते हैं एंड इस वीडियो में मैं Pixel Lab application यूज करने वाला हूं तो आप लोग भी यूज कर सकते हैं एंड मेरे steps को follow करिए आप भी इस टाइब का thumbnail बनाना सीख जाएंगे एंड यहां पर जो फोटो लगाई गई है यहां पर आप लोग सो चलेंगे प्रिस्पेक्टिव टूल का यूज कर लेंगे पिक्सल लैब में एंड इस टैप का मतलब में इमेज लगा लेंगे तो आप लोग से हो सकता है एक दो बार बन जाए लेकिन उसके बाद फिर आपको प्रॉब्लम आएगा तो पुरा फुल वीडियो देखेगा मैं सब चीज बताऊंगा डिटेल बाए डिटेल तो चले चलते हैं पिक्सल लैब अप्लिकेशन पर जाना है देन आप लोग को इ डिफॉल्ड ये निवियू टेक्स्ट लिखा होगा उसको सलेक्ट करना है दिलीट को जाना है एंडव लेट कर देना है तो आप लोग को बॉलेब युट करने वाला हो देनैंसे आप लोग को अपना क्लर चीछ क्रेल लेना हिए जैसा मैं है येलो चूस कर लिया दैनि यहा कर दूँगा ताकि अपने पूजिशन से हिले ना देन आप लोग इस थम्नेल में कुछ टेक्स्चर लगाना चाहते हैं अपने टॉपिक से रिलेटेड तो आप लोग कुछ पी एंजी इमेज़ डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप लोग कुछ ओवरलेज डाउनलोड कर सकते हैं जैसे मेरे पास कुछ ओवरलेज हैं तो मैं इंपोर्ट के ओप्सिन पर जाके ओवरलेज ले लूँगा यहां पर मैंने एक फायर एफेक्ट पी एंजी लिया है आप लोग क्रोम से डाउनलोड कर सकते हैं तो मैं इसको कुछ इस टैप से कोने पर लगा दूँगा इस ट टैप का क्लर रखने अपने बैक्रांड में उस टैप का रख सकते हैं जैसे में यहां से कलर इनेवल करता हूं यहां से मन 99 € कड चूज कर ताकि इसको मैं ईनेवल करता हूं, and इसका color हम लोग green कर लेंगे, then यहां से मैं done करता हूं, done करने के बाद यह पहले मैं layer वाला option disable करता हूं, then इसको मैं कुछ step से adjust करूँगा, and इसी को मैं copy करूँगा, and इस side भी लगा लूँगा, इंदन आप लोग को import के option पर जाना है and जो भी image आप लोग को इसमें लगाना है वो image ले लेना है तो यहाँ पर मेरे को उपर में मनोजदे का ही image मिला तो चलिए मैं यही ले लेता हूं then मैं इसको adjust करूँगा and इस टैप से कुछ इसमें लगा दूँगा तो यहाँ पर चलिए मैं कुछ steps लगा देता हूं then यहाँ पर आप लोग effect देना चाहते हैं मनोजदे के पीछे में जैसे white color का कुछ shadow type देना चाहते हैं तो वो दे देते हैं तो उसके लिए मेरे को image पर दुबारा देना पड़ेगा and image लेना पड़ेगा तो जैसे मैंने यहाँ पर white color का यह लिया है then मैं यहाँ से पहले layer वाला option disable कर देता हूं then इसको मैं rotate कर लेता हूं कुछ shape लिया था इसको मैं एक बार और copy करूंगा इस वाले option पर जाओंगा and इसको कॉपी करूंगा कुछ step से देन इसको मैं छोटा कर लूँगा and नीचे में जो हमारा extra part है वहां पर आप लोग को इसको लगाना है then इसी को मैं दुबारा से copy करूंगा and इसको मैं कुछ step से उपर में लगा दूँगा then layer वाले option पर जाएंगे and इन सब को lock कर देंगे and हम लोगा जो मनोजदे का PNG है and यह जो हम लोगों ने एक effect दिया shadow type का इसको मैं नीचे लेकर आ जाओंगा तो यहां पर मैंने मनोजदे के पीछे जो white color का shadow दिया वो अच्छा नहीं लग रहा तो मैं उसको replace कर लूँगा तो simply मैं layer वाले option पर जाओंगा and इसको select करूँगा and यहां से reselect वाले option पर जाके replace कर लूँगा then मैं layer वाले option पर जाओंगा and सभी को मैं lock कर दूँगा ताकि आपने position से हिले ना then अभी आप लोग को क्या करना है वापस से layer वाले option पर जाना है and यहां पर आप लोग के option मिलता है merge का इस पर tap करना है and यह सब PNGs को आप लोग को merge कर देना है जितना shape है जितना आप लोगोंने अभी image लगाया है बस आप लोग को जो आपका PNG रहेगा and आपका जो यहां पर effect मैंने लगाया था corner पे fire वाला उसको छोड़ देना है and बाकी सब को आप लोग को merge कर देना है इस वाले option पर tap करेंगे and इन सब को merge कर देंगे then यह सब merge हो चुका है then हम लोग layer वाला option disable करेंगे and यहां से आप लोग को एक option मिल जाएगा eraser का इस पर जाना है and इसको enable करना है and यहां से आप लोग को green color select करना है then यहां से done कर देंगे तो कुछ इस step से यह erase वाजएगा then यहां से done करेंगे then इसको मैं select करूंगा and कुछ step से इसको मैं छोटा करके कि यहांपर adjust कर सकता हूं और यहांपर कुछ steps लगा सकता हूं चाहू तो मैं stroke भी दे सकता हूं इस टाप से घंप लोग इस टाप से बना सकते हैं आप लोग सोच रहांगी कि मैंने prospective tool का यूज क्यों नहीं किया क्यों कि prospective टूल में आप लग से background नहीं दे सकते हैं इस टैप का आप लोग shadow effect नहीं दे सकते हैं जो मैंने मनोजदे के पिछे में दिया है देन में लियर वाले option पर जाऊंगा एंड इसको भी lock कर दूँगा देन हम लोग यह वाले option पर जाएंगे and plus के option पर tap करके अपना text लिख लेंगे तो यहाँ पर मेरा new text आया है तो इसमें मैं double tap करके यहाँ पर अपना text लिख लूँगा जैसे कि मैंने यहाँ पर थागेस लिखाया तो यहाँ पर सब मैंने capital में लिखाया देन यहासे मैं done करूँगा and आपको font लेना है आप लोग जो जो है यहलो कर लेता हूँ यहां से डन करना है यहां पे और श्याट को हैं नहीन परसेंट तक देन ऑपसेट एक्स को आप लोग माइनस की तरफ ले जाएंगे तो सेड़ लेफ्ट की तरफ जाएगा एंड प्लस की तरफ ले जाएंगे तो राइट की तरफ जाएगा तो मैं हलका माइनस की तरफ ले जाता हूं एंड ऑपसेट य को हलका सा प्लस की तरफ ले करना है इनेबल करने के बाद यहां पे आप लोग को सबसे नीचे जाना है एंड इसको आप लोग को डिसेबल करना है सबसे पहले यह जो इनेबल रहेगा सबसे नीचे वाला उप्सन इसको डिसेबल करने के बाद आप लोग को सबसे उपर जाना है यहां पे आप लोग को दो लेगा प्रिस्पेक्टिव एंड ओपलिक तो आप लोग को डेप्थ दो रखना है यहां पर मैं दो रख लेता हूं देन आप लोग को डारकन अपने हिसाब से आप लोग अजस्ट कर सकते जो आप लोग को कितना रखना है यह 45 डिगरी पर रहेगा इसको आप लोग को 235 या 300 पर आप लोग को सेट करना है देन आप लोग को इसको कुछ इस टैप से इसके उपर अजस्ट करना है देन मैं से डन करके एंड टेक्स साइज पर जाके इसको मैं अजस्ट करूंगा अच्छे से यहां से मैं डन करूंगा एंड इसका जो कलर है वो हम लोग चेंज कर लेंग तो इसी टैप से आप लोग को text effect देना है then आप लोग का जो ऊपर में जो text रहेगा उसमें आप लोग inner shadow देखे और अच्छा बना सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर inner shadow देता हूं इसको इनेवल करूंगा देन यहां से मैं inner shadow सेलेक्ट करता हूं जैसे मैंने औरेंग सेलेक्ट किया है तो और अच्छा नहीं लगेगा यहां पर हल्का सेमें डार्क औरेंज डाइट टाइप का यहां पर सेलेक्ट करता अधेन ऑपसेट एक्स को हल्का मैं कुछ इस टाइप से रखता हूं तो आप लोग को कुछ इस टाप का सेटिंग रखना है देन आप लोग का देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्स टेक्स्ट लग रहा है तो इसी टैप से आप लोग टेक्स्ट एफेक्ट कर सकते हैं जो कि मैं अलग से क्लिप एड़ कर रहा हूं तो यहां पर आप लोग को टेक्स्ट ऑले ऑप्शन पर जाना है देन न्यू टेक्स पर डबल टैप करना है एंड फिर से हम लोग ठगेस लिख लेते हैं यहां पर दैन मैंने सब को कैपिटल कर दिया है देन आप लोग को फिर से एक बोल्ड यौके बैसे आना है और इसको इसको इबल करना है जो आप लोगोंने टेक्सट पर दिया है तो यहां से मैं ब्लू कलर में तो तो यहां से copy करने को बाद में इसका stroke आप लोग को disable कर देना है यहां पे and इसको मैं disable कर देता हूं then इसको आप लोग को इसके ऊपर adjust कर देना है then यहां से मैं done करता हूं done करने को बाद इसका color हम लोग change करेंगे तो इसका color अभी मैं yellow कर लेता हूं then yellow कर लेने के बाद मैं इसको done करूंगा done कर देने के बाद आप लोग को वापस से 3D text effect में आना है then इसको enable करेंगे and यहां से oblique choose करना है depth आप लोग को 2% यहां पर रखना है देन आप लोग को darken आप अपने हिसाब से choose कर सकते देन अंगल आप लोग को adjust कर लेना है 200 से 300 के बीच में आप लोग रख सकते हैं अपने हिसाब से तो जैसे मैं यहां पर 211 रख रहा हूं देन आप लोग को नीचे में सबसे नीचे में यह जो option मिलेंगा enable। इसको आप लोग डिसेबлем कर देना यहां से done करेंगे and इसको कुछ step से मैं adjust कर दूँगा then आप लोग 3-8 text को इसको disable कर सकते हैं then यहां से Doll be done करेंगे and shadow effect में जाकर इसको enable करेंगे and and shadow effect का जो blur radius है उसको आप लोग को कम कर देना है यहां पर मैं 5% तक कर देता हूं then यहां से आप लोग क्या करना है offset x को हलका सा माइनस की तरफ ले जाना है ज्यादा नहीं यहां पर मेरे से ज्यादा हो गया था यहां पर 6% रख लेता हूं इस टाप से भी आप लोग text effect लगा सकते हैं तो मं यहां पर मैंने टीं text effect आप लोगो आप लोगो सिखा दिये यहाँ वीडियो के लाफ कर दीजाएगा लेयर वाले option पे जाकर आप लोग अपने text को Merge कर देजेगा ताकि सब Merge हो जये जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था देन वीडियो कांटिन्यू करते हैं यहां पे हम लोग का बस एक एफेक्ट रह रहा है जो कि थगेस्ट अपने जायतर थामनिल में यूज करते हैं वह है स्मोक इफेक्ट तो आप लोग पड़ेगा Smoke PNG आप लोग को डाउनलोड कर सकते हैं Chrome से यह तो टेलिग्राम चैनल पर आप लोग को मिल जाएगा वहां पर जाके आप लोग देख सकते हैं तो इस टैप का कुछ smoke PNG आप लोग को लेना है, यहां से आप लोग को कुछ इस टैप से लगा देना है, देख सकते हैं, इस PNG में मैंने जो cutout किया है, पहले से इनके उपर smoke PNG लगा हुआ है, तो आप लोग उतना पता नहीं चल रहा था, लेकिन smoke PNG वो use करते हैं, इस टैप से लगा देना है, देन आप लोग कुछ texture भी लगा सकते हैं, अपने thumbnail में, जैसे आपके topic के related, जो भी आपका topic देगा, उससे related आप लोग texture लगा सकते हैं, नहीं तो आप लोग extra texture भी लगा सकते हैं, जो कि आपके topics related नहीं हैं, बस वो आपके thumbnail में एक effect देगा, अच्छा वा हुआ देन इसको पूरा हलका सा कर दूगा बस हलका सा मैं रहुंगा कुछ इतना टेन परसेंट आप लोग को इसको एफेक्ट सेडों करने कर सकते नहीं तो कोई बात नहीं है यहां से मैं दन करूंगा एंड लेयर वाले अप्शन पर जाओंगा एंड इसको में सब से नीचे कर दूंगा नहीं तो आप लोग यहां से बैकभी कर सकते थे तो यह एवां को लाइक में इसमें कितना कुछ सिखा दिया तो लग रहा है तो यार वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में